दांतों का दर्द भगवान किसी को ना दे, इतनी असहनीय पीड़ा होती है कि मारे दर्द के चीखें निकल जाती हैं। दांत का दर्द तो सिर तक जाता है और यहाँ तक कि आपका दिमाग तक काम नहीं करता कि आप कुछ भी काम करने के लायक रह पाए। सुबह से शाम तक दांत दर्द होता है, कुछ खा लो तो और दर्द होता है। कई बार लोग पेन किलर लेते हैं, पेन किलर खाई थोड़ी देर के लिए असर होता है, थोड़ी देर के लिए दर्द बंद होता है, फिर फिर शुरू हो जाता है। अच्छे अच्छे लोग जो अपने आप को बहुत ताकतवर समझते हैं, जो कहते हैं कि मेरे पे तो कुछ भी तकलीफ़ आ जाए मैं तो सहन कर जाता हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तो बड़ी बड़ी चीज़ें सहन कर गया, अगर वो भी दांत के दर्द में फंस जाए तो दांत का दर्द ऐसी हालत ख़राब करता है कि वो भी अपनी अल्लाह तौबा कर देते हैं कि हे भगवान मेरे बस का नहीं है, ये दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा, ये तो चीखें निकलवा देता, हालत ख़राब कर देता है। लोगों को नींद तक सही नहीं आती, तड़फ उठते हैं इस दर्द से। अब मैं आपको पहले तो ये बताऊं कि ये दर्द आप इसकी गिरफ्त में फंसे कैसे या ये दर्द होता क्यों है। ये है आपके वो फूड पार्टिकल्स, वो भोजन का बचा हुआ शेष भाग जो आपके दांतों में लगा हुआ रह गया। जैसे कई बार हमने मीठा खाया, चॉकलेट खाई, कोई मीठी चीज़ें ज़्यादा खाते हैं जो लोग, तो उनके दांतों में जाके उनकी जो जाड़ है वहाँ पर जाके कई बार वो चीज़ बैठ जाती है। या जैसे आपने चॉकलेट खाई, कुछ हिस्सा वहाँ पर जमा हुआ रह गया, या खाना खाया तो वहाँ रह गया। या कई लोग जो मटन चिकन मांस मछली खाते हैं, उनके वहाँ जाकर वो मटन चिकन जाके वहाँ अटक जाता है। तो वहाँ क्या होता है, धीरे धीरे वहाँ पर मसूड़ों में सूजन होना शुरू हो जाती है, वहाँ स्मेल आना शुरू हो जाती है, वहाँ धीरे धीरे बैक्टीरिया बनना शुरू हो जाते हैं। ठीक इसी तरीके से चॉकलेट वगैरह ज़्यादा खाने की वजह से वहाँ चॉकलेट फंस जाती है जाकर, और वहाँ पूरी तरह से सफाई ना होने की वजह से वहाँ बैक्टीरिया जमने लगते हैं, जिस वजह से धीरे धीरे वो दांत सड़ने, गलने, भुरने, उसका बुरादा बनना, वो धीरे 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 दांत जो है वहाँ से जैसे पिस पिस कर बाहर निकलता है या रगड़ रगड़ कर बाहर निकलता है, उसका बुरादा बनकर वहाँ से निकलना शुरू हो जाता है और वहाँ पर खड्डा तक हो जाता है, जिसे लोग कहते हैं कि वो वहाँ पर ऐसे दूर से देखो तो वहाँ काला सा निशान या पीला सा निशान लगता है, तो लोग कहते हैं यहाँ कीड़ा लग गया। सही मायने में वो कीड़ा नहीं है, वो cavity है। वो वहाँ बैक्टीरिया जमने की वजह से, वहाँ पर मीठा या फूड पार्टिकल जमने की वजह से वहाँ पर कीड़ा लग गया। तो अब क्या है, ये चीज़ अगर किसी को नहीं हुई है तो बहुत ही वो लकी है। और आज मैं आपको वो तरीका बताऊंगा, अगर आप इसे करेंगे तो ज़िंदगी में आप इस चीज़ से हमेशा के लिए बचे रहेंगे।
हर व्यक्ति अपने दांतों का ध्यान रखता है, रोज सुबह उठ के ब्रश करता है। मैंने सभी लोगों को ये सुना है, कोई ऐसा नहीं होगा जो सुबह उठ के ब्रश नहीं करता। लेकिन मैं ये कहता हूं कि सुबह उठ के ब्रश करना जरूरी है या उससे भी ज्यादा जरूरी है रात को सोते वक्त ब्रश करना। आप चाहते हो कि आपके दांतों में कभी दर्द ना हो तो मेरा ये फार्मूला अपना लेना, रात को ब्रश करना है या रात को मंजन करना है। आप सुबह उठते बेशक गर्म पानी पियो, ताज़ा जल पियो, क्योंकि सुबह की जो मुंह की लार है वो आपके लिए वैसे ही फायदेमंद है। उसमें ऐसे एंजाइम्स हैं जो आपके पेट को साफ कर देते हैं, इसलिए वो तो बड़ी कीमती है। और लोग सुबह सुबह ब्रश करने लग जाते हैं, उसको जाके वॉश बेसिन में थूक आते हैं जो कीमती लार थी। तो सुबह उठते तो सबसे पहले पानी पीना है या नारियल पानी पीना है या फ्रूट खाना है या जूस पीना है, वो आदत बनानी है, वो भी बिना ब्रश किए। और रात को बिना ब्रश किए, बिना दांत साफ किए नहीं सोना है। तो ये बात पहला गुरु मंत्र ध्यान रख लो, पहला मूल मंत्र ध्यान रख लो, अगर जिंदगी भर अपने दांतों को स्वस्थ रखना चाहते हो तो। अब अगर किसी को फैमिली में, घर में या आपको दांत दर्द की परेशानी है तो क्या करना है? चार पांच बूंद, एक चम्मच में चार पांच बूंद लौंग का तेल डाल दें और चार पांच बूंद तिल का तेल मिला लें। दोनों को मिलाकर छोटी सी रुई की गोली बनाएं और उस रुई को अच्छे से भिगो लें, जिससे वो तेल उसके चारों तरफ लिपट जाए और उसके अंदर समा जाए। अब वो जो रुई की गोली है वो दांत में जहां दर्द है उस दांत पे ऐसे रख के दबा देना है उसको। वहां दबा के 10 15 20 मिनट दबा के रखें, उसके बाद उसको थूक दें। दिन में तीन बार चार बार इसे कर सकते हैं। वहां पर लगे हुए सारे बैक्टीरिया खत्म हो जाएंगे और दांत के दर्द में राहत मिलना शुरू हो जाएगी, दांत ठीक होना शुरू हो जाएगा। दूसरा काम क्या करना है, एक गिलास गुनगुना पानी लेना है, उसमें एक ग्राम या दो ग्राम फिटकरी घोलनी है। फिटकरी को अच्छे से घोल लेना, जैसे चीनी या नमक घुल जाता है ऐसे ही फिटकरी उसमें घुल जाती है। तो उसको घोलने के बाद एक घूंट पिएं, अच्छे से मुंह में रखें, उसको घुमाएं, दो मिनट तक उसको मुंह में रखें और फिर उसको थूक दें। फिर उसके बाद दोबारा फिर लें, फिर एक दो मिनट उसको मुंह में रखें, फिर उसको थूक दें। ऐसे उसको जैसे हम गरारे करते हैं ठीक इसी तरीके से मुंह में उसको भर के बार बार फेंकना है, मुंह में भर के बार बार फेंकना है। दिन में चार बार पांच बार ये करना शुरू करें, सारा दांत का दर्द खत्म हो जाएगा, सारे बैक्टीरिया जो वहां लगे हुए हैं वो खत्म हो जाएंगे, मुंह पूरी तरह से फ्रेश हो जाएगा और जो दांत का दर्द है वो गायब होना शुरू हो जाएगा। आप इसे शुरू करेंगे तो पहले दिन से ही आपको फायदा होगा। दो चार दिनों में तो आप कहोगे जी कमाल हो गया, अब तो दवा भी खाने की जरूरत नहीं, कुछ भी करने की जरूरत नहीं, दांत बिल्कुल फिट है।
लेकिन इसके बाद अगर दांत में खड्डा हो गया हो या उसको भराने की ज़रूरत हो तो आप dentist से जाके उसे भरवा लेना, ताकि वहाँ पर दोबारा बैक्टीरिया ना जमे। और रोज़ रात को दांत साफ किए बिना नहीं सोना है।